हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिना तड़के वाला और बहुत ही कम मसाले वाला पालक का रायता। तो आइए शुरू करते हैं पालक का रायता बनाना। पालक का रायता बनाने के लिए मैंने एक किलो पालक ली है, इसको मैंने साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद में हम इसे अच्छे से धोएंगे और तीन से चार बार धोने के बाद में हम इसे कुकर में डालेंगे। पालक का रायता इस तरीके से बनाओगे तो कम समय में बनकर तैयार हो जाएगा। सारी पालक हमने कुकर में डाल दी है और दो गिलास पानी डाला है। अब कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसमें दो सीटी हम दिला लेंगे। पालक का रायता कम समय में बनकर तैयार होगा और एकदम स्वादिष्ट। दो सीटी आने के बाद में कुकर का ढक्कन हम खोल लेंगे और ये देखिए, अब हम छन्नी लगाकर इसका जो एक्स्ट्रा पानी है उसको नीचे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और ये जो पालक है इसको हम 30 मिनट तक ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में मिक्सर के जार में इसको डालेंगे और इसको हम दरदरा पीस लेंगे। साथ ही में दो हरी मिर्च डालेंगे, एक साबुत लाल मिर्च डालेंगे और इसे हम पीस लेंगे। दरदरा पीसना है। और ये देखिए हमने पालक पीस ली है। ये पालक का रायता आपको बहुत पसंद आएगा। फास्ट में इसे आप यूज कर सकते हो। और पालक का जो हमने पेस्ट बनाया है उसको एक बर्तन में डालेंगे और साथ ही में काला नमक डालेंगे और आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और ये काली मिर्च पाउडर। हम यहाँ पालक का रायता छाछ के साथ बना रहे हैं और दो पैकेट मैंने यहाँ छाछ लिया है। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और ये देखिए परफेक्ट पालक का रायता हमारा बनकर तैयार है। दो मिनट में बन जाता है, कम समय लगता है, टेस्टी होता है खाने में और इसमें जो मसाले हैं वो भी बहुत कम यूज किए हैं। आप इसे फास्ट में यूज कर सकते हो। और यदि फ्रेंड्स आपको ये पालक का रायता बनाने का मेरा तरीका पसंद आया हो तो Marwadi Reena Kitchen को सब्सक्राइब करें और यदि आप चैनल पर नए हो तो भी आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.